नहीं चाहिए मैं सदन के माध्यम से और आपके माध्यम से स्री ओवेसी जी को विनंती करना चाहूंगा कि उन्होंने सुरक्षा ले लेनी चाहिए और सुरक्षा लेकर ही अपने राधनितिक कारेक्रम करने चाहिए धन्यवाद आई टर्नमर एट्टीन मान येकरम अंती जी अध्यक्षी दिलांक दीन फरवरी 2022 को सायंकाल लगबग पांच बचकर 20 बजे श्री असद्दिन ओवेसी सांसद लोगसभा किठोर मेरत उक्तरप्रदेश से एक जंसन पर कारेक्रम करने के बाद दिल्ली लौट रहे थी जब उनका काफला 6000 सी टोल प्लाजा नेशनल हैवे 9 ठाना पिल्खुवा जनपध हापूर उत्तरप्रदेश से गुजरा था दो अग्यात व्यक्तियों ध्वारा उनके काफले पर गोलिया चलाई गे इस गटना करम में स्री ओसी सुरक्षित बच गए लेकिन उनके वाहन के निचले भाग में तीन गोलियों को निसान दिखाई दिये उक्त गटना को तीन गवाहोंने भी देखा है इस संदर में एक प्रथम सुचना रिपोर्ट अपराद संख्या 45 बटा 22 अंतरकद धारा 307 भारतियर डंड सहिता और धारा 7 अपरादिक कानूं अधिनीमन 1932 धाना इलखुआ जनपध हापुड में पंजिक्रूत किया गया और इसकी विवेचना की जा रही स्री उवेसी का जनपध हापुड में पूर्व से कोई कारेकरम नियत नहीं था और नहीं उनके आवा गमन के बारे में कोई पूर्व सुचना जिल्ला नियंत्रन कक्स को प्राप्ठ हुई थी श्री ओवेसी घटना के पस्चात सुरक्सित दिल्ली वापीश पहुच गए जनपद के वरिष्ट अधिकारियों द्वारा घटना स्तल का निरिक्षन किया गया विवेत्ना के क्रम में स्थानिय पुलिस ने त्वरीत कारेवाई करते ह हुए दो अभियुक्तों को गिरबतार किया और उनमें से दो अनधिकृत पिस्टोल और एक अल्टो कार की बराम दिग्गी की गई गटनास्तर और वाहवन का फॉरेंट्सिक टीम द्वारा सुक्समता से जांच किया जा रहा है और साक्ष एकत्रित किये जा रहे हैं दोनों अभियुक्तों से उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा पूछताच की जा रही है जन्पद में कानून और व्यवस्ता की स्थिती नियंत्रण में है और सामान्य है कडी सतर्कता भी बरती जा रही है केंद्रिय गुरु मंत्राले द्वारा तुरंत ही राज्य सरकार से रिपोर्ट प्राप्त की गई है पहले भी कई मौकों पर केंद्रिय सुरक्षा एजन्टियों के खत्रे के आकलन के अधार पर स्री ओवेसी को सुरक्षा प्रदान करने के लिए कैंद्र सरकार ने निर्देश जारी किये है लेकिन स्री ओवर्सी द्वारा सुरक्षा लेने की अनिच्छा के कारण बिल्ली पुलीस और तेलंगाना पुलीस उन्हें सुरक्षा देने का प्रयास सफल नहीं हो पाया स्री ओवेसी के खत्रे का उना मुल्यांकन कराया गया है और खत्रे के आकलंग के आधार पर उनको दिल्ली में बुलेट्ट्रूप कार के साथ अखिल भारतिय स्तर पर कैंद्री रिजव पुलिस बलकी जैड स्रेनी की सुरक्षा प्रदान की गई है मेरा वक्तव यह समाप्त होता है परणतु स्री OASG ने CRPF के सुरक्षा ब्रांच को मोखिक रुप से बताया है कि उनको सुरक्षा नहीं चाहिए मैं सदन के मात्यम से और आपके मात्यम से स्री ओवेसी जी को विनंती करना चाहूंगा कि उन्होंने सुरक्षा ले लेनी चाहिए और सुरक्षा लेकर ही अपने राधनितिक कारेक्रम करने चाहिए